Kavita के अनेक रंगों को समर्पित है Nayi Dhara रेडियो की प्रस्तुति प्रतिदिन एक Kavita. कीजिए अपने हर दिन की शुरुआत एक Kavita के साथ। आज की Kavita का शीर्षक है खुद से। इसे लिखा है रेणु कश्यप ने। आइए सुनते हैं यह Kavita मेरी यानी कार्तिकेय खेतरपाल की आवाज़ में। गिरो कितनी भी बार, मगर उठो तो यूं उठो कि पंख पहले से लंबे हों और उड़ान न सिर्फ ऊंची पर गहरी भी। हारना और डरना रहे बस हिस्सा भर एक लंबी उम्र का, और उम्मीद और भरपूर मोहब्बत हो परिभाषाएं। जागो तो सुबह शांत हो, ठीक जैसे मन भी हो, कि खुद को देखो तो चूमो माथा, गले लगो खुद से चिपक कर, कि कब से, कितने वक्त से, सदियों से बल्कि उधार चल रहा है अपने आप का। प्यार का जब हो जिक्र तो सबसे पहला नाम खुद का याद आए। दुख का हो तो जैसे किसी भूली भटकी चीज का। माँ का हो जिक्र तो बस चेहरे का चूमना याद आए बेतहाशा, एक सांस में बीसों बार। गलतियों और माफियों को भूल जाएं, ठीक वैसे ही जैसे लिख कर मिटाया हो कोई शब्द या लकीर। आज की Kavita को आप पॉडकास्ट के शो नोट्स में पढ़ सकते हैं। आप जहां भी प्रतिदिन एक Kavita सुन रहे हैं वहां अपने कमेंट शेयर करना ना भूलें। अगर आप चाहते हैं कि Nayi Dhara रेडियो की यह प्रस्तुति हर सुबह आपके व्हाट्सएप पर आ जाए तो हमें इस नंबर पर मैसेज भेजें 7428775376। कल एक और Kavita के साथ फिर मिलेंगे।